नमस्का श्टूरंट मैं जितेनरपाल आप सब लोगों का आपके फेवरेट यूटूब चैनल MP Campus में हार द्योक स्वागत करता हूँ तो चलिए आज चलते हैं और आज हम स्टार्ट करेंगे बहुत महत्पूर प्रिश्णों की संखला जो आपके उत्तर प्रिश एक्जाम में मैट्स एक्षन में आएंगे तो आज से लगबग परड़े 20-20 कुस्चन को हम सॉल्व करेंगे और मैट्स के तो चलिए स्टार्ट करते हैं कुस्चन नम्मर फस्ट और ये बहुत बढ़िया कुस्चन होगे तो पहला कुस्चन नम्मर ये रार्ट की स्किल पर आगया होगा फस्ट कुस्चन ये कह रहा है कि यदि दो घ्णों के आयतनों का अनुपाद 27-67-64 है यनि पहले धन का आयतन और दूसरे धन के आयतन का अनुपाद दिया गया 27 अनुपाद 64 तो आपसे कह रहा है तो उनिके कुल प्रस्ट छितफलों का अनुपाद निकाले तो यहां से अगर हम पहले भुजा निकालेंगे तो भुजा निकालने के लिए दोनों तरब क्या करें क्यूब तो क्यूब उट करेंगे यहां आ जाएगा एवन और यह हो जाएगा एटू कि यह 27 का क्यूब और यह 64 का तो 27 का होता है तीन और 64 का चार यानि पहले और दूसरे घनों के भुजाओं का अनुपाद आपका यह आगया अब उसके प्रिष्ट छित्पल का अनुपाद पूचा गया है मतलब एवन स्क्वार और एटू स स्कॉर तो 3 का स्कॉर रिषियो चार का स्कॉर तीन का स्कॉर नौ और चार का स्कॉर कुछन हो जाएगा 16 तो यह आज का प्यारा सा कुस्षिन नमर सेकेंड कुश्चन नमर सेकेंड ये कह रहा है कि पारस 40% काम को 8 दिन में पूरा करता है और तीब्ती और पारस एक साथ 10% काम को एक दिन में पूरा करती है तो सबसे पहले ऐसे कुश्चन में हम क्या कराएंगे पूरा काम कराएंगे तो अगर हम करें कि पारस आठ दिन में काम कितना करता है 40% और पूरा काम कराने के लिए 100% काम कराने के लिए तो कितने दिन लगेंगे आठ पंचेश चार दूनी आठ यानि कितने दिन लगेंगे 20 दिन और ऐसे ही पारस और दीपती अगर मिलकर करते हैं तो एक दिन में कितना काम कर पाते हैं एक दिन में वो आपका 10% काम कर पाते हैं तो टोटा अगर कार कराना है तोटा मतलब 100% तो 100% कराने के लिए 10-200 कितना आ जाएगा 10 तो कि अविस्टि दूने बडूनी बीस बटे दीप्ति करेगी जो दो चम्ता कि एक है तो डीप्ति की जिसमें पारस की चम्ता एक है तो दीप्ति की भी एक हुझाए और दीपती इसकान को करेगी कितने दिन में करेगी 20 दिन कितने दिन में करेगी 20 दिन में पूराप करेगी ये था question number second अब देखेंगे question number हम लोग third ठीक अब देखते हैं question number third question number आज का third question number third क्या कह रहा है next question है अब का ये कह रहा है कि एक सम्धिबाहू तरुभुज की तीसरी भुजा बरावर भुजाओं से 60 cm कम है सम्धिबाहू तरुभुज ये सम्धिबाहू तरुभुज जिसकी दो भुजाओं बरावर है तो हमने ये दोनों भुजा बरावर कर दो और तीसरी वाली जो भुजा है वो बराबर भुजाओं से 60 cm कम है तो यह x, x मामनों यह क्या आजाएगा? x-7 अब परिमाकार तिनों को जोड़ो तो कितना आजाएगा? 3x-7 और कितना दिया गया है? 3.6 मीटर यह cm है तो उसे 20 cm बनेगी 360 आजाएगा 3x की वैलू कितनी आजा आजाएगा? x की वैलू आजाएगा? 420 बटे 3, 3 से काट दो, 3 एकम 3, और 3.12 कितना आजाएगा? 140 मीटर, आपसे एक कहे क्या रहा है तो तीसरी बुजा घ्याद किजिए, तीसरी मतलब यह वाली बुजा, तो 140-60 कर देंगे, कितना आजाएगा? 80 क्या आजाएगा? 80 हो जा आजी कहरा आपका, कि 8.5, 8.5, 8.5, माइनस, 1.6 का, 4.07, 4.07, माइनस, 1.2, बार, माइनस, 0.9, आपसे यह कह रहा है, इसको, इसका सरूसल क्या होगा? तो जो गहाएगा? यह आजाएगा? यह दिसम्दा 5-1.5 का 1.6 और का इसमें सबसे पहले क्या करते ब्रैकेट इसमें बार ब्रैकेट है बारा में से नो तला जाएगा पॉइंट 3 आजाएगा तो हम यहां पर सॉल्ब करेंगे 4.07 में से पॉइंट 3 गटा नहीं तो 3 गटा पिरना जाएगा 8.5 माइनस अब देखो 1.6 का का मतलब होता है गुणा लेकिन पहली का को ही सॉल्ब करेंगे तो अगर इसमें से मानस करोगे तो पॉइंट अब देखो यहां पर 30 कर लें तो 7 से 7 और 10 में से 3 गया 7 यह इतना बचेगा 2 इसको सॉल्ब करते हैं 8.5 माइनस अब देखो इसको कैसे सॉल्ब करेंगे अब ऑप्शन देखते हैं ऑप्शन में क्या होता थोड़ा जल्दी सॉल्ब हो जाता है ऑप्शन जैसे निकाए आपका 2.468 24.68 इसके बाद करा है 68.24 6.824 अब इसका मतलब एक 24 नहीं आएगा और 68 नहीं आएगा इन दोनों में से कोई आंसर आएगा अब इन दोनों में से कोई आंसर लिकालने के लिए देखो अगरा मिकाई कांग देखे तो 7 यह 6 का गुणा करेंगे 6.42 और 6.42 और यहां दो अंक बाद है यहां दो अंक अगर बताते हैं दस में से दो गया आठ आठ का मतलब कुम सा हो जाएगा फस्ट बाला क्योंकि यहां कि फायट कुछन आप से क्या कह रहा है तो जल्दी से सौल करते हैं करा एक आयत का पर्मा ब्रत की परदी के बराबर है तो एक आयत का पर्मा लिखा है आयत का परिमा यह नि आयत का पर्मा होता है 2L प्लस V और किसके हैं ब्रत की परदी के बराबर है ब्रत की परदी होती है टू पाई आर और आर की वैलू आपकी दी गई है जिसकी तिज्जा 21 है तो अगर हम 22 अपॉन 7 इंटू 21 इसको स्वर्ण परेंगे तो साथ या 21 हो जाएगा तो यह तुमारा दो से दो केंचिल हो जाएगा यालि प्लस बी का माना जाएगा छाचेट दूसरा कह रहा है आयत का चेटरपल पर्म अच्छोंच मतलब यह सब्सक्राइब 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 यह अंदर दो और नौ दो बहार आएगा और दो मतलब अंदर होगा दो नी चाह प्रती द्रकान्द नौ और चार काश में भाग देखते हैं नौ से भाग देंगे तो यह आजाएगा चार से पहड़े दो चार चांग 24 कि कितना बचा दो चारथ 25 427 9 से अगर भाग देंगे सचाने 973 और 937 अब दिखो यह तो बहार आजाएगा अंदर में क्या वह जाएगा सिबन पी खिर तो कौन सा हो जाएगा फर्स्ट वाग ठिकान गुश्चन देखते हैं कि और नच पुस्ट उस नमबर आपका क्या हुजाएगा शिक्स कि एक बल्लेवाज ने अठार्मी पारी में 19 रण बनाई अब बल्लेवाज की कौन सी पारी अठार्मी पारी और इसमें बनाई के दिना इस प्रकार उसका उसके आउसत में दो की ब्रद्धी हो गई इसका मतलब उन्यासी रण बनाने पर उसक में दो की ब्रद्धी हो गई तो दो की ब्रद्धी हो गई इसका मतलब हो गया कि पहले यह अठार्मी पारी है तो सत्रा पारी तक उसमें जो रण बनाए होंगे उसमें से दो की ब्रद्धी हो गई ब्रद् तो अगर कहा जाए कि सत्रमी पारी तक उसका और तो और बढ़े गया तो तो और नहीं कितना हो जाएगा कि एक निश्चित मूल धन पर दस सई एक बटे दो वर्सों के लिए बारा पर्शन साधारण व्याज की दर से साधारण व्याज और तीन वर्सों के लिए नौ पर्सन प्रति वर्स की दर से समान पर मिस्र दन चपन कम है यह सवाल का मतलब है कि पहले टाइम कहा दस से एक वटे दो बरस और आपको रेट कितनी दे रहा है रेट दे रहा है बारा परसे ठीक है और उसका कह़रा है कि इसका जो साधरत ब्याजाए जो सिंपल इंट्रेस्ट है वही उसी मूल दन पर समान मूल निटे पर दो देज कर कम 2 दर तर आपको दे रहा है लोग परसेट और टाइम वर्सका जो मिस्र धन है उनका अंतर कितना है छपन पर तो इसका मतलब यहां से हम निकालें घ्याज और शाधाड भ्याण मूल धन हम कितना मालने हमेशा चाधाड जाड़ में मूल धन हम मालन होता है आर्टी परसेंट का मतलब आयर और टी-का तो यह आर्टी परसेंट का जाएगा बारा इंटू एक कीस बटे दो दू चंग बार हुड़ा करेंगे चाही कम छाही यह तुम्हारा आजाएगा एक सब्सक्राइब तो इतना निकालेंगे तो यह जाएगा एक सब्सक्राइब तो इनका अंतर कितना रुपया है चपन रुपया है आपसे कहरा है कि मूल धन जार कि मतला आपको सो परसेंट की बेलू निकाली है तो कितना आजाएगा चपन सो रुपया और ओप्शन आपका आजाएगा सेकेंड नेस्ट कुस्चन देखो भाई नेस्ट कुस्चन आपका एक व्यक्त की मासिक आया बारा हजार रुपए थी तो एक व्यक्त की मासिक आया आय किती उसकी थी बारा हजार रुपए लोग और उसका मासिक बेर बेर कितना था आठ हजार रुपए यदि अंगले बर्ष उसकी आय में दस परसेंट की व्रद्धी हो गई और बेर आठ परसेंट बढ़ गया तो पहले हम खर्च निकाले तो खर्च इतना है अगर वह आठ हजार कमारा इसको जब भी ऐसा कुस्चन आए तो आपको रेशियों में निकाले तो चार दूनी आठ चार तिया बारा चार दूनी आठ यरि इसका मतलब है कि तीन रेशियों दू अगर आए इसकी तिम रुपया है तो दो रुपया बे करता है और बचत कितना करता है बचत आपका करता है एक रुपया तो अगर आप इनको बढ़ा ले तो तीनसओ दूसओ और सौ अब Week ए की अंगले बर्स उसकी आए में 10 परस चॉ depress Nich sibling दस पर सेंटा अगर मिंकालैंगी अरे एक यूसीत टिस अब जो का में सोले बड़े खिktó साधा कि कितने परसेंट पर सकते आप दूसी सिद्वाद के सब्सक्राया ने Erichuk पर्सेंट अप्शन नम्मर हो जाएगा सेकेंड नेक्ट कुशन देखिए नेक्ट कुशन कहरा है कि चार मित्र A B C D के व्यवसाय का अनुपाद व्यवसाय में क्रमसा तीन अनुपाद साथ अनुपाद नौ A B C D ने क्या है तीन साथ नौ और तेरा नौ और तेरा के अनुपाद में पूझी लगाई व्यापाद स्टार्ट किया यदि C का लाव का एश्सा है अब दोको यहां पर पूझी और into समय बरावर में क्या आता है अब समय नहीं दिया गया इसका मतलब समय समान होको तो अगर समय समान है तो जो पूझी लगा ही वही किसमे बदा जाये अब लाव में बदाजाये गी अब कहाए कि जो सी का हिससा है इसमें कितना रुप्या है एट नान्य पंजीरो एक इसका ऐसा है सी का तो तुमसे यह तो एंदे का कुद हिस्सा कितना होगा साती कितने का मों कहाँ दस आठ से काट दो से काट नोने क्यासी अनौने मिक्यासी कितना बच गया नौने मिक्यासी जीरो तो कितना एसाद आएगा ए और बी को मिलाता 99-00 यानि 99-00 जी और नहीं कुस्चन देखें नेख्ट बहुत्रीन कुस्चन है कि रहां है। अब आप जानते हैं वेल्व न टुंक वेलू दो एक्ट लेट इन ठीड़ीस अब अब इस तर्फ इन पांसकी वैलू इसका मतलब होता है पांच गोड़े चार गोड़े तीन गोड़े दो गोड़े की पांचो को बीच तिया साथ दुनी 120 यह अगर इसका मतलब है तो संग्या को निन्यानवे से लेकर एक तक लगातार गुणा करते चलिए यह यह आपर चाह चाह रही हरे हैं टो बारा एक तेरा इक मतलब क्या खूर आँजा संग्याएंगा तीन मैं नैए स्पीड में करवा रहे हैं और इस्पीड में कलाने का मतलब है कि ज्यादा से ज्यादा कुश्चिन सौल्ब हो जब एक कालेज छात्रावास में भोजनाले में 350 लड़कों के लिए 25 दिन का भोजन था 10 दिन भार जब कुछ लड़के दूसरे छात्रावास में इस्थानांतरित कर दिये तो पता चला कि भोजन अब 21 दिन चलेगा कितने लड़कों को दूसробें चात्रा वास में सतानांत रिद किया गया किसका मतलब यह है कि तीनसोपचास लोगों के लिए लड़कों के लिए 25 दिन का खा दस दिन उन्होंने क्या किया भोजन कर लिया यानि अब जो भोजन बचा है 350 लड़कों का कितने दिन का बचा आया 15 दिन का था जस दिन रोड खा लिए तो बचा कीतने दिन और अब यही भोजन कितने लड़के या नी 300 में से पुछ त्रांसप्र कर दीए गए इतनेहीं बची ये बच्चे आनके कीतने दिन में खा लेंगे 21 दिन इसको इसको शॉल कर लो तो तो साथ या इकीस और साथ पना पैडिस तीन से काट दो तीन पचे पंद्रा पच्छां पचीस धाई सब और यह तीन सो माइनस एकस एकस बरावर अपना जाएगा तीन सो में से दो सो पचास माइनस करेंगी पचास यह नि कितने रखों को ट्रांसपर कर दिया गया है तो यह ट्रांसपर कर दिया गया है नेक्स कुश्चन कर आपका सब्सक्राण कि कि एक अद्ध गोलिक को एक संकु के उपर अध्यारोपित किया गया है clearly ये तुमारा अर्ध गोला और इसके उपर क्या वना दिया गया सब और दोनों की तरज सबार correct चाहे और ये Four ये सक इस तो आप कैसे निकालेंगे संग का आयतन born बोने निदु और आपका संग का आयतन पूचा जायेगा यह वह नपॉन 3 पार स्वाइल ै अपिछ आपंड़ आंसर क्या हो जाएगा यहीं आजाएगा यहीं पाई अपोन थी आर स्क्वार और टू आर प्लस एच तो यहीं आपका क्या होगा आंसर होगा तो कैसा मेरा वीडियो लग रहा है हम आपको इसी तरीके से परड़े 20 प्लस कुस्चन को प्रैक्टिस कराएंगे और जब तक पु बिसिक से प्लस के आफ लोगे अे कर रहेंगे डार कि Onlyक थे को तो एक कार दोरीों कि दूरी हों से साथ किल्डियों की क्रमिय के दूरियों को ते करने करती trabajo इस दूररी में उसकी सट की दूरी का मतलब है सब की समाल इस कुश्चन को ऐसे डगाएंटी यहतु सुमारा यह साथ दस वीश तीस साथ दूरी अगर समान है तो हम दूरी एल्सी मिलेंगे उनका वाजाएंगे साथ तो कुल दूरी क्या होता है कुल दूरी बटे कुल लगा समय यही तो तुमारा क्या चीज करा था यही होता है और सब्सक्राइब है हुई है तो लगा उन या कोली दूरी क्यों जाए कि एक दो तीन चाह तो तो चार घुड़े और समय तो दस छक्कात छे आ जाएगा 20 तीया साथ तीन आ जाएगा 30.92 आ जाएगा और शाठे कम शाठे यह तो यहां पर आ जाएगा चार इंटू साथ और 4 तीन साथ छेह तीन नौ, नो तो गड़ा एक बाड़, 15, 65, 65, कीतना जाएगा 20, 20 किलो नीटर पती घंटा, तो आंसर क्या जाएगा, 20 किलो नीटर पती घंटा, ये तुम्हारा हो जाएगा इसकी आशत चाह। नेश कुछिछन देखो, नेश कुछिछन कह रहा है कि 12, 24 और 27 का चतुर्था अनुपाती, वही है जो ए और 36 का त्रिक्टिया अनुपाती, तो देखो भईया, यहां पर क्या करेंगे, इसका चतुर्था अनुपाती निकालेंगे, चतुर्था अनुपाती होता है कैसे, 24 into 27 upon 12, और इन दो से, संख्याओं का अगर त्रिक्टिया अनुपाती पुछा जाए, तो होता है 20 स्कुर्था अनुपाती, यहीं 36 बटे ए, इसको सौल्थ करेंगे, तो 12, 24 हो जाएगा, और 9, 24, 36 हो जाएगा, 9, 37, 37, 37, तुमारा, इकन जो नहीं पुकना जाएगा आपका, 24, तो एक ही वेलू जाएगी, एक ही वेलू हो जाएगी, आपकी 24, 24 हो जाएगी, नेक्स्ट कुछिन देखते हैं, नेक्स्ट बैदीन कुछिन है, यह कह रहा है कि दो पायप, एक टंकी को क्रमसा 6 गंटे और 8 गंटे में भर सकते हैं, एक 6 गंटे में भर सकता है, दूसरा भी जो पायप है, वो टंकी को 8 गंटे में भर सकता है, जब की तीसरा पायप, पूरी टंकी को 12 गंटे में खाली कर सकता है, यानि सी है वो बारा घंटे में खाली कर सकता है एल्सियम लेंगे तो यहां रहेगा चौविस शेटों को चौविस आठ टिया चौविस बारा दूरी चौविस खाली करता है इस वज़े से मानिस लगाई अब टंकी में कुल पानी कितना रहा चौविस लिटर और तीनों एक सा पांच घंटा तो आज के लिए इतने ही कुष्चन है कैसे आपको मेरे कुष्चन लगे जरूर कमेंट बॉक्स में बताइए और हम आपके लिए बहुत बढ़िया कॉंटेंट लाएंगे बस आप लोगों को हमें सपोर्ट करने की थोड़ी आवसकता है जरूर हमें करें लाइक शेयर कमेंट अवस्थ करें थैंक यू